Cryptocurrency में ट्रेड करके हर रोज पैसे कैसे कमाएं, आज हम इस पर बात करने वाले हैं। Daily earning from crypto trading. देखो, मैं कहता हूं किसी आदमी को सबसे तेज अगर करोड़पति बनना है, सबसे तेज अगर ट्रेडिंग में पैसा कमाना है, सबसे तेज ट्रेडिंग से अमीर बनना है तो क्रिप्टो में जाओ। Crypto Trading में वो पोटेंशियल है कि आदमी सबसे तेजी से अमीर बनेगा। लेकिन हाँ, Crypto Trading में वो पोटेंशियल भी है कि सबसे तेज आदमी को करोड़पति से रोडपति बना सकता है, अमीर को गरीब बना सकता है, और आप अगर पहले से गरीब हो तो आपको कटोरा लेकर के भीख मांगने पर मजबूर कर सकता है। ये क्रिप्टो की ताकत है। लेकिन हाँ, पॉजिटिव साइड भी बहुत बड़ा है और जितना बड़ा पॉजिटिव साइड है उतना ही बड़ा नेगेटिव साइड है। अब ये पूरी तरीके से हम पे डिपेंड करता है कि हम कितनी मेहनत कौन सी चीज के लिए करते हैं। अच्छा, आज के सेशन में हम स्ट्रैटेजी पर भी बात करेंगे। क्रिप्टो में अगर ट्रेड करना है तो ट्रेड करने की कौन सी ऐसी स्ट्रैटेजी होनी चाहिए जो बिगनर्स को भी समझ में आए। मैं बेसिकली इस सेशन के जरिए जो बिगनर्स हैं, क्रिप्टो में ज़्यादा ट्रेड वेड नहीं करा है या पहली बार कर रहे हैं, अभी भी शुरू किया है, उनके लिए एक बिगनर स्ट्रैटेजी देने वाला हूं। नए लोगों के लिए अच्छा खासा स्ट्रेटेजी, अच्छी स्ट्रैटेजी, प्लस अच्छा क्या है बुरा क्या है Crypto Trading में, वो सब भी हम बात करने वाले हैं। गुड बैड प्रॉस कॉन्स सब कुछ, ठीक है। अच्छा, क्रिप्टो के बेनिफिट्स, खासियत, features, highly volatile. Highly volatile का मतलब आप अगर Crypto Currency, किसी भी क्रिप्टो का, किसी भी अच्छे क्रिप्टो का अगर आप ग्राफ देखोगे ना, बहुत तेजी से भागता है, बहुत स्पीड बड़ी तेज होती है, ताड़ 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 ताड़, ऊपर नीचे ऊपर नीचे ऊपर नीचे। ऑप्शन ट्रेडिंग में, स्टॉक मार्केट में बैंक निफ्टी लोगों का फेवरेट होता है। क्यों बैंक निफ्टी लोगों का फेवरेट होता है? क्योंकि वॉलेटाइल ज्यादा है, स्पीड अच्छी है, ज्यादा अप डाउन होता है, तो ज्यादा अप डाउन में ट्रेडर अपना प्रॉफिट निकाल, नहीं, ट्रेडर के लिए अपना प्रॉफिट निकालना आसान होता है। क्रिप्टो अगर आप स्टॉक मार्केट में बैंक निफ्टी को हाईली वोलेटाइल कहोगे ना, तो ये हाईली का पता नहीं कितने percent, two X, three X, ten X, hundred X लगा दो, बैंक निफ्टी कुछ भी नहीं है इसके सामने, ये इतना वोलेटाइल है क्रिप्टो। अगर दो चार मूव पे कोई पैसा कमा लेता है बैंक निफ्टी में, तो सर वो उस, मतलब मैं कह नहीं सकता कि कितना तेज भागता है ये आदमी, कितना पैसा कमा सकता है अगर उसको ट्रेडिंग आती है तो। अगर ट्रेडिंग नहीं आती है तो उतनी ही तेजी से वो गवाएगा, उतनी ही तेजी से बर्बाद होगा। जित शुरुआत में मैंने बोला ना, जितनी तेजी से पैसा कमाने की पॉसिबिलिटी है उतनी ही तेजी से पैसा गंवाने की भी पॉसिबिलिटी है। तो सावधानी जरूरी है। वोलेटाइल बहुत ज्यादा है, तो इसलिए क्रिप्टो में, क्रिप्टो उन लोगों को पसंद आएगा जो कि ज्यादा वोलेटिलिटी ढूंढते हैं, जिनका बैंक निफ्टी फेवरेट है ऑप्शन ट्रेडिंग में, स्टॉक मार्केट में, उनको क्रिप्टो बहुत पसंद आने वाला है। अगला है हाई लिक्विडिटी। लिक्विडिटी हाई होने का क्या मतलब है कि आपको बाय और सेल के लिए वेट नहीं करना पड़ेगा। कई बार आप देखते होगे कि आपको अगर बाय करना है तो उधर कोई सेलर अवेलेबल नहीं है जिसके लिए कुछ सेकंड या कुछ मिनट डिले हो जाता है, तो आपका सही ट्रेड नहीं लग पाता। आपको सेल करना है तो उधर कोई बाय करने वाला नहीं है, तो कुछ सेकंड अगर डिले हो गया तो आपका ट्रेड खराब हो गया, प्रॉफिट का लॉस में बदल जाएगा, लॉस का प्रॉफिट में बदल जाएगा, वो कुछ सेकंड्स का खेल है। क्रिप्टो में लिक्विडिटी बहुत ज्यादा है, क्योंकि ये इंटरनेशनल है, इंडिया के लेवल पे तो है नहीं, किसी एक कंट्री के लेवल पे है नहीं, ये इंटरनेशनली सेम टाइम पे चल रहा होता है, तो पूरी दुनिया के लोग इसमें ट्रेड कर रहे होते हैं, तो इसमें वॉल्यूम की कभी दिक्कत नहीं आएगी। बहुत हाई वॉल्यूम होता है, लिक्विडिटी बहुत सॉलिड मिलेगी आपको, इंस्टेंट बाय सेल होगा, इंस्टेंट, कोई डिले नहीं। अगला है हाई लिवरेज। लिवरेज बड़ी खतरनाक चीज है सर, हर जगह आपको मिलता नहीं है, लेकिन जहां मिलता है बहुत खतरनाक चीज है। लिवरेज ऐसी ऐसी चीज है सर, मान लो आपके पास, कहते हो आपके पास सौ ही रुपए हैं, तो ये ब्रोकर एक्सचेंज कहता है कोई बात नहीं, सौ रुपए है ना, मैं देता हूं अप टू हंड्रेड एक्स, लाख मेरी तरफ से ले लो, लाख पे खेलो, हारे तो लाख पे नुकसान, प्रॉफिट तो लाख पे प्रॉफिट। मतलब मान लो मैं कहता हूं कि आप अगर इधर आते हो और आपकी जेब में सिर्फ हजार रुपए हैं, ठीक है, तो हजार रुपए पे दस परसेंट कमाए भी तो कितना कमाओगे, सौ रुपए कमाओगे, इससे क्या होगा। लेकिन आपको प्लेटफॉर्म लेवरेज दे देता है सौ एक्स तक, हंड्रेड, सौ गुना तक। अब आपकी मर्जी, आप दस गुना ले सकते हो, बीस गुना ले सकते हो, पांच गुना ले सकते हो, दो गुना ले सकते हो, लेकिन सौ गुना तक ले सकते हो। तो सौ गुना दिया तो ये हो गया सर कितना हुआ, वन लाख हो गया ना। अब वन लाख जब हो गया तो प्रॉफिट जब होगा, मान लो एक लाख पर दस परसेंट प्रॉफिट हुआ, तो आप घर लेके जाओगे सर कितना, टेन के का प्रॉफिट। अच्छा जब लॉ, अच्छा इन्वेस्टमेंट कितना आपका, एक्चुअल इन्वेस्टमेंट हजार ही रुपए है, हजार ही रुपए है, लेकिन उसी हजार रुपए पे अगर टेन परसेंट का ग्रोथ हो गया तो आप दस हजार रुपए लेकर के जाओ, यानी कि एक हजार से दस हजार बन गया तड़ से अगर दस परसेंट। अच्छा वॉलेटाइल भी बहुत है, अगला पॉइंट मैंने लिखा कि नहीं लिखा वॉलेटाइल? हाँ वॉलेटाइल बहुत है सर, बीस परसेंट तीस परसेंट एक एक दिन में बढ़ जाता है, यहां पर बढ़ जाता है मतलब घट भी जाता है। जब भी मैं पॉजिटिव बात बोलूं ना, नेगेटिव अपने आप समझ लेना। बीस परसेंट तीस परसेंट अपने आप बढ़ जाता है, बीस परसेंट तीस परसेंट अपने आप घट जाता है, इतना वॉलेटाइल है। तो अगर दस परसेंट भी प्रॉफिट आ गया तो सर आपका सिर्फ हजार ओरिजिनल कैपिटल था, बाकी तो ये ब्रोकर ने, वो एक्सचेंज प्लेटफॉर्म ने बना दिया था, लेकिन आपका प्रॉफिट लेकर के गए आप दस हजार रुपए सिर्फ हजार के इन्वेस्टमेंट से, सिर्फ एक हजार के ओरिजिनल इन्वेस्टमेंट से दस हजार लेकर के गए, लेकिन लॉस हुआ चचा, सुन ला बात हमरा, तो हजार पे ही दस हजार का लॉस लेकर के जाओगे आप, समझे? लॉस भी होगा तो ऐसा ही होगा, वो एकदम अंदर गिरवान पकड़ करके पैसा छीन लिया जाएगा आपसे। तो हाई लीवरेज होने का ये फायदा है, तो थोड़ा सा कंट्रोल रखने वाली बात है। तो मैं रिकमेंड करता हूं हंड्रेड एक्स आपको लिवरेज मिल जाता है, लेकिन शुरुआत में नहीं लेना चाहिए। अगर आप नए ट्रेडर हो तो ज्यादा लिवरेज मत लेना, टू एक्स थ्री एक्स तक ठीक है, फाइव एक्स बहुत ठीक है। जब एक्सपर्टीज हो जाए, जब अच्छा ट्रेड करने लग गए आप, तब लेना ज्यादा, क्योंकि ज्यादा लेने का फायदा अगर है तो उतना ही नुकसान भी है चचा, ये ध्यान रखिएगा। अच्छा, चौबीसों घंटे सातों दिन ओपन है सर।
ये कई बार स्टॉक मार्केट में लोगों को दिक्कत होती है, नौकरी चाकरी वाले लोग हैं, स्टॉक मार्केट अपना देखो नौ बजे से खुल करके साढ़े तीन तक होता है, साढ़े तीन तक आप कोई नौकरी चाकरी वाला है, शाम को छह बजे फ्री हो रहा है, उसके लिए कुछ है ही नहीं। लेकिन इधर चौबीस घंटे है, शाम को आप आ रहे हो शाम को करो, वीकेंड में अवेलेबल हो वीकेंड में करो। सर होली दिवाली दशहरा यहां कुछ नहीं होता, यहां चौबीस घंटे सातों दिन तीन सौ पैंसठ दिन खुला है, कभी भी जब फुर्सत मिले उधर करो। <coughs> लेकिन इसकी इन चीजों की वजह से सर नुकसान भी है। क्या नुकसान है बताता हूं। Only price action required for trade. Trading करने के लिए स्टॉक मार्केट में देखो, ट्रेड करने के लिए बहुत सारे पहलू आपको नजर में रखने होते हैं। अगर किसी स्टॉक पर ट्रेड कर रहे हो तो टेक्निकल के साथ साथ थोड़ा फंडामेंटल पर भी नजर रखनी होती है, बहुत ज्यादा नहीं लेकिन थोड़ा बहुत नजर रखना पड़ता है। टेक्निकल के लिए भी बहुत सारी एनालिसिस होती है, ऑप्शन चेन होता है, साथ में प्राइस एक्शन तो होता ही होता है। यहां पर मोस्ट इंपॉर्टेंट प्राइस एक्शन होता है सर। प्राइस एक्शन में क्या क्या चाहिए? सपोर्ट, रेसिस्टेंस, कैंडल का मूवमेंट, इंडिकेटर्स वगैरह उतना लगा करके, मतलब मोटा मोटी ये समझ लो प्राइस एक्शन ही यहां पर सब कुछ है। टेक्निकल एनालिसिस के नाम पे प्राइस एक्शन का 90% रोल है, बाकी 10% में छुटकू मुटकू चीज आ गया। फंडामेंटल एनालिसिस जैसी कोई यहां चीज ही नहीं है, क्योंकि फंडामेंटल एनालिसिस तो वहां तो स्टॉक है तो स्टॉक के पीछे पूरी की पूरी कंपनी है। यहां स्टॉक के पीछे, यहां तो अगर बिटकॉइन में कर रहे हो तो बिटकॉइन के पीछे क्या है, कोई नहीं है, वो बिटकॉइन ही बस, तो उसका टेक्निकल ही देखना है, फंडामेंटल जैसा कुछ होना नहीं है। तो मैं कहता हूं यहां पर एक ट्रेडर का टास्क छोटा हो जाता है, वहां पर टास्क ज्यादा है, यहां पर टास्क कम है। यहां पर सिर्फ और सिर्फ प्राइस एक्शन पर मास्टरी कर करके ट्रेड करा जा सकता है। वहां पर प्राइस एक्शन के अलावा भी काफी चीजें होती है। हालांकि मैं कंपेयर कर रहा हूं लेकिन कंपेरेबल है नहीं, दोनों की दुनिया ही बिल्कुल अलग है। मैं कंपेरेबल सिर्फ ट्रेडर के पर्सपेक्टिव से कर रहा हूं, ट्रेडर के दुनिया, बाकी बहुत सारे डिफरेंसेस हैं, सिर्फ ट्रेडर के पर्सपेक्टिव से इतना है। ठीक है, बात समझ में आ रही है मेरी? अब आगे बढ़ते हैं जरा। बी केयरफुल, आपको किस चीज से केयरफुल रहना सर? स्ट्रांग रिस्क मैनेजमेंट होना चाहिए सर, क्योंकि इतना ज्यादा हाई मूवमेंट है, इतनी तेजी से मार्केट गिरता और उठता है, चढ़ता और उतरता है। यहां पर स्ट्रांग रिस्क मैनेजमेंट बहुत ज्यादा जरूरी है, बहुत ही ज्यादा जरूरी है। थोड़ा सा लालच आपको बर्बाद कर सकता है या थोड़ी सी चालाकी आपको आबाद भी कर सकती है। तो बड़ा कितना पैसा आप रिस्क पे, स्टेक पे डालने के लिए रेडी हो, बहुत ध्यान से इसका चुनाव करना चाहिए। आपको ऐसा लग सकता है कि भैया लिवरेज मिल रहा है मेरे को, लाख हो गया, दस लाख हो गया, एक करोड़ हो गया, बर्बाद कब कर देगा आपको पता नहीं। लेकिन हाँ, अगर आप चालाक हो, समझदार हो, तो वो हजार आपका लाख या करोड़ भी बना करके आपको दे सकता है। दोनों ही पॉसिबिलिटी है। स्ट्रॉन्ग टाइम मैनेजमेंट, क्योंकि टाइम मैनेजमेंट यहां पर अच्छा आपका होना इसलिए जरूरी है कि सर चौबीस घंटे खुला है, तीन सौ पैंसठ दिन खुला है। किसी को लत लग गई, लत लगने का मतलब अगर उसको पांच छह बार दस बार प्रॉफिट पे लग गया, फिर वो घुसा ही रहेगा उसमें, फिर सारे काम भाड़ में जाए, इधर ही करो सब कुछ। है तो होता ना, या कोई ट्रेड अगर लॉस में गया, ईगो में आ गए, नहीं आज तुम प्रॉफिट निकाल के रहेंगे, तो बार बार लॉस, बार बार लॉस, बार बार लॉस करते करते पूरे दिन वो बैठा रहेगा। पूरे दिन में उसके साथ क्या होने वाला है, प्रॉफिट कमाएगा लॉस कमाएगा पता नहीं, लेकिन टाइम तो जाएगा जरूर। स्टॉक मार्केट में क्या है कि साढ़े नौ, साढ़े तीन बजे वो बंद हो जाता है, तो साढ़े तीन के बाद आप चाह करके भी कुछ नहीं कर सकते। यहां पर चौबीसों घंटा खुला है तो आपकी मर्जी पर है, आपका फैमिली लाइफ डिस्टर्ब हो सकता है, आपका पर्सनल लाइफ डिस्टर्ब हो सकता है, आपकी हेल्थ खराब हो सकती है, वो सब छोड़ छाड़ करके आदमी इसमें लगा रह सकता है। तो बड़ा सावधानी से यहाँ पर टाइम का भी मैनेजमेंट जरूरी है कि अगर आप एक घंटे के लिए बैठ रहे हो तो एक घंटे ही ट्रेड करना है, उसमें उठ जाना है, या तीन घंटे के लिए बैठ रहे हो, चार घंटे के लिए बैठ रहे हो तो चार घंटे ही बैठना है और उठ जाना है। डिसिप्लिन होना जरूरी है, रिस्क का भी, रिस्क मैनेजमेंट भी स्ट्रांग चाहिए, टाइम मैनेजमेंट भी स्ट्रांग चाहिए, ठीक है। नाउ अब स्ट्रैटेजी पर बात करते हैं। स्ट्रैटेजी हम क्या लेने वाले हैं। स्ट्रैटेजी लेने से पहले मैं थोड़ा ये बात कर लेता हूं कि स्ट्रैटेजी हम कहां पर एग्जीक्यूट करेंगे। देखो क्रिप्टो में ना जितनी ज्यादा अपॉर्चुनिटी है उतना ही ज्यादा फर्जीवाड़ा भी है। फर्जीवाड़ा क्या है, यहां पर कई सारे एक्सचेंजेस, कई सारे ऐसे प्लेटफॉर्म मिल जाएंगे जो आपके साथ स्कैम करने वाले हैं, पीछे कई सारों ने किया भी है। तो एक बड़ा समझदारी वाला डिसीजन यह भी होता है कि किस प्लेटफॉर्म पर, किस एक्सचेंज पर आप ट्रेड करने जा रहे हो, वो एक्सचेंज अच्छा होना चाहिए, क्योंकि पीछे बहुत सारे हादसे हुए हैं, तो बड़ा समझदारी बड़ा डिसीजन ये भी जरूरी है। स्टॉक मार्केट में क्या है कि सेबी के निगरानी में सब कुछ होता है, तो वहां कोई गड़बड़ ब्रोकर या गड़बड़ एंट्री इतना आसान नहीं है। आसान भी है तो सेबी उसका गिरेबान धर लेगा। यहां पर ऐसा कोई रेगुलेशन तो है नहीं, कोई रेगुलेट रेगुलेटेड ये इंडस्ट्री तो है नहीं, कोई सेबी जैसा कोई माई बाप तो है नहीं। ये डिसेंट्रलाइज्ड है। डिसेंट्रलाइज्ड कहने का मतलब इसका कोई माई बाप नहीं है। हम और आप जैसे हर कोई इसका माई बाप है और कोई भी इसका माई बाप नहीं है उस तरीके का, लेकिन वहां पर सेबी माई बाप है। तो जब कोई माई बाप होता है तो वहां के सदस्य, वहां के जितनी कंपनियां, ब्रोकर जो भी हैं, उनकी गड़बड़ी करने के चांसेस कम हो जाते हैं। यहां पर गड़बड़ी करने के चांसेस उतने ही ज्यादा बढ़ जाते हैं क्योंकि कोई माई बाप नहीं है यहां पर सेबी जैसा। तो एक्सचेंज चुनना भी एक बड़ा समझदारी भरा डिसीजन है। तो ऐसे में एक एक्सचेंज मेरे सामने आया, Bitget. Bitget सबसे पहली चीज इसकी मुझे क्या अच्छी लगी, क्या समझ में आया, ये जो भाई साहब का आप चेहरा देख रहे हो यहां पर, ये चेहरा देख रहे हो कौन है? ये है Lionel Messi. Lionel Messi football का माई बाप, ठीक है। तो फुटबॉल में दुनिया भर का इतना बड़ा चेहरा, इसके देखो यहां पे लिखा भी है, क्या लिखा है सर? ऑफिशियल पार्टनर। इनके ऑफिशियल वेबसाइट पे ऑफिशियल पार्टनर लियोनेल मेसी हैं। तो ये बहुत बड़ी बात हो जाती है किसी एक्सचेंज या किसी प्लेटफॉर्म के साथ मेसी जैसा ब्रांड जुड़ा हो तो बहुत बड़ी बात है, क्रेडिबिलिटी का फैक्टर बढ़ जाता है इसकी वजह से, ठीक है। प्लस और भी चीजें अगर मैं देखूं यहां पर 20 मिलियन से ज्यादा रजिस्टर्ड यूजर्स हैं, जो कि बहुत बड़ा नंबर है। सर ये नंबर देखना कितने एलीट ट्रेडर्स हैं, एक लाख तीस हजार ज्यादा एलीट ट्रेडर्स हैं। और ये नंबर मेरे को सबसे ज्यादा अट्रैक्ट किया सर। ट्रेडिंग वॉल्यूम 24 घंटे का इतना है, पता नहीं कितना है, गिनने में भी नहीं आएगा ये, और वो भी डॉलर में लिखा हुआ है यहाँ देखो, ठीक है।
अच्छा, इसमें कैसे ट्रेड करेंगे, क्या स्ट्रेटजी हमारी हमारी एग्जीक्यूट कैसे करेंगे, वो सब मैं बताऊंगा अभी, लेकिन थोड़ा सा और भी कुछ इंफॉर्मेशन दे देता हूं ये प्लेटफॉर्म के बारे में, वो ज़रूरी है आपके लिए समझना, जानना। अच्छा, ट्रेड स्मार्टर जस्ट कॉपी, ये क्या चीज़ है सर, ध्यान से समझो। नए लोगों के लिए ना कई बार ट्रेडिंग बड़ा डिफिकल्ट होता है, सीखना, समझना, क्योंकि पैसा इन्वॉल्व है ना, बहुत सावधानी बरतनी पड़ती है और साथ में डर भी लगता है। जब पैसा हमारे पास कम हो, मिडिल क्लास से हैं, तो डर भी लगता है। ऐसे में कॉपी ट्रेड बड़ा उनके लिए वरदान जैसा होता है। कॉपी ट्रेड क्या होता है, चलो कॉपी ट्रेड क्या होता है अभी बताऊंगा आपको। <coughs> लेकिन ये समझ लो कि अगर आप नए हो, आपको ट्रेडिंग नहीं आती है, तो कॉपी ट्रेड बहुत ज़्यादा हेल्पफुल है उन लोगों के लिए। और कॉपी ट्रेडिंग में ये नंबर वन प्लेटफॉर्म है, इन्हीं की वेबसाइट पे मैंने देखा था, अभी लिखा हुआ, हो सकता है अभी करेंगे तो कहीं दिख जाए। नंबर वन प्लेटफॉर्म है ये कॉपी ट्रेडिंग में। कैसे बात करेंगे अभी। यस, यहां पर एक चीज जरा ध्यान से देखिएगा सर, इनका खुद का Telegram चैनल है, इस पर खुद खुद क्लिक करके आप इनके Telegram चैनल से जुड़ सकते हैं, वहां पर आपको अपडेट्स वगैरह मिलते रहते हैं। प्लस कोई क्वेरी वगैरह हो तो ये इनके कॉन्टैक्ट सेंटर हैं, उनमें जा सकते हैं। अब सीधा हम आते हैं मुद्दे पर। मुद्दे पर हमारे को आने के लिए सर कहाँ आना है, सबसे पहली चीज़ तो आपको साइन अप करना जरूरी है, तो साइन अप करेंगे तभी तो ट्रेडिंग कर पाएंगे। तो हम आ जाते हैं सर साइन अप पे। साइन अप बड़ा आसान है, यहां पर आप नीचे जाकर के अपने गूगल अकाउंट का सेलेक्ट कर सकते हैं। अपने गूगल लॉगिन से आप गूगल अकाउंट से आप लॉगिन कर लो। ये क्या कह रहा है, तीन इमेज सेलेक्ट करो जिसमें ये वाला हो, एक दो तीन। चलो आगे बढ़ो भैया, हो गया काम तो। अच्छा, एंटर वेरिफिकेशन कोड, चलो मेरे ईमेल पे वेरिफिकेशन कोड गया, जरा मैं वो डाल देता हूँ। ठीक है, डन, हमने ये प्रोसेस साइन अप कर लिया। अब जरा आगे बढ़ते हैं। ओके, ये क्या कह रहा है, surprise just for you, complete KYC in just two minutes. दो मिनट में इसका केवाईसी हो जाएगा और 100 यूएसडी तक आपको फ्री गिफ्ट भी मिल जाएगा। ये सब भी चीजें हैं भैया, ये सब भी आप ट्राई कर सकते हो। ठीक है, हम्म, हमने केवाईसी कर दिया, तो हमने ये सारी चीजें कर दी। अब सीधा हम आ जाते हैं सबसे पहले, सबसे पहली चीज क्या होती है सर ट्रेडिंग करने के लिए, बाकी सारे फीचर्स तो हम बात करेंगे। पैसा, फंड ऐड करना, फंड विड्रॉ करना, पहले उस पर बात करें, उसको समझा देता हूं। ये आपका वो एरिया है, देखो डिपॉजिट और विड्रॉ। हट जाओ भैया, कहां चले गए तुम, ये रहा बाय विथ कार्ड, आप अपने कार्ड वार्ड से भी कर सकते हो। डिपॉजिट में जाओ, डिपॉजिट का प्रोसेस इसका बड़ा आसान है। डिपॉजिट आप यहाँ से कोई यूएसडीटी में कर सकते हो, आप अपने क्रेडिट कार्ड से भी कर सकते हो, आप अपने यूपीआई से भी कर सकते हो, सारी फैसिलिटी यहाँ पर है। अभी देखो वेरिफिकेशन इस वाले अकाउंट से नहीं है इसलिए आगे नहीं बढ़ने दे रहा। वेरीफाई करने के बाद वो सारे ऑप्शंस आपके पास खुल जाते हैं। साथ ही यहीं पर क्लिक करने से के साथ अभी यहाँ पर नहीं आ रहा, वो नीचे ऐसे लिस्ट आ जाती है, वहाँ पर विड्रॉ का भी ऑप्शन आता है। तो फंड डिपॉजिट और विड्रॉ का ऑप्शन आप यहाँ पर क्लिक करोगे तो लैपटॉप और मोबाइल में दिखने लग जाता है ये, ठीक है। तो वहां से विड्रॉ हो जाता है और ऐसे डिपॉजिट हो जाता है। अब हम मेन मुद्दे पर आते हैं भैया। सबसे पहले मार्केट, मार्केट पर आओ। मार्केट पर ये देखो, मार्केट पर क्लिक करो।
मार्केट पर हमने, हम क्यों आए, क्या चीज देखने के लिए, तुम हटो भैया। मार्केट पर हम देखने ये आए कि यहाँ पर कौन कौन सी टॉप की करेंसीज है जिनमें हमारे को ट्रेड करना है, ठीक है। यहाँ पर बिटकॉइन है भैया, इथेरियम है, एक्सआरपी है, ऐसे बहुत सारे हैं, ये टॉप की करेंसीज हैं। अच्छा जरा यहाँ पे ध्यान से देखो, वॉल्यूम देखो सर, 11.86 बिलियन, और वो भी ये 24 घंटे का ही होगा, लास्ट 24 घंटे का 4.2 बिलियन, 78 मिलियन, इतना भारी भयंकर वॉल्यूम। और ऐसा ही आप यहाँ पर देखो, स्पॉट में ट्रेड कर सकते हो, फ्यूचर्स में ट्रेड कर सकते हो, मार्जिन में ट्रेड करते हो। ऑप्शन ट्रेडिंग जो स्टॉक मार्केट में करने वाले होते हैं वो यहाँ पर समझ लो फ्यूचर में ट्रेड करेंगे, ठीक है। वही सारी चीजें, वही सारे फंडे होते हैं जो टेक्निकल एनालिसिस आप वहां पे सीखते हो ना, वही वही चीजें यहाँ पर भी अप्लाई होती है। जिस तरह का कैंडल्स, कैंडल स्टिक पैटर्न आप वहां पे सीखते हो, सेम टू सेम सब कुछ। टेक्निकल कहीं भी नहीं बदलता सर, आप क्रिप्टो करो, स्टॉक करो, फॉरेक्स करो, टेक्निकल हर जगह सेम है, ठीक है। अच्छा ये हमने मार्केट देख लिया, अब हम बिटकॉइन पर आ जाते हैं। लेट्स सपोज हमारे को बिटकॉइन में ट्रेडिंग करनी है, तो बिटकॉइन में ट्रेडिंग करने के लिए ये खुल रहा है बिटकॉइन का भी चार्ट। देखो ये कैंडल्स आ गए, अभी हम इन पर बात करेंगे, अभी स्ट्रैटेजी पर जब बात करेंगे ना कि ट्रेडिंग की हमारी स्ट्रैटेजी क्या होगी तो उस पर बात करेंगे। फिलहाल जरा इधर आ जाओ, हम वहां पर पुट और कॉल करते हैं ना, खरीदते हैं ना। कॉल कब खरीदते हैं? जब हमारे को लगता है मार्केट बुलिश है, ऊपर जाएगा। पुट कब खरीदते हैं? जब मार्केट गिरेगा, नीचे जाएगा, बियरिश है। तो यहां पर आप सेल शॉर्ट करोगे अगर आपको पुट खरीदना है, सेल लॉन्ग करोगे अगर आपको बाय, कॉल बाय करना है। कॉल और पुट यहां पर नहीं होता, बुलिश और बियरिश यहां पर साफ साफ लिखा हुआ है। उसके लिए क्या करना होता है सर, यहां पर देखो आप क्वांटिटी डालोगे, जैसे बिटकॉइन में खरीद रहे हैं यहाँ पर आप यहाँ पर चेंज भी कर सकते हो। अच्छा ये मांग रहा है, ठीक है, हम चलो बिटकॉइन में फिलहाल मांग लेते हैं, मार ले, मांग लेते हैं, मार ले, मार नहीं लेते, मान लेते हैं, एक ले लेते हैं क्वांटिटी हमने बिटकॉइन की। तो एक बिटकॉइन का प्राइस देखो सत्तावन हजार यूएसडीटी के आसपास आ रहा है। आप इसको चेंज भी कर सकते हो, पॉइंट पॉइंट में सब में डाल सकते हो। स्टॉप लॉस भी लगाने का ऑप्शन है, लॉन्ग शॉर्ट आप ये सब सब कर सकते हो, मार्जिन वार्जिन सब कॉन्फ़िगर कर सकते हो। ऐसा जैसे ही आप यहां पर ऑर्डर एग्जीक्यूट कर देते हो, यहां पर सर ऑप्शन देखो क्या है, चलो भैया उधर चले जाओ, हाँ कहाँ गया पोजीशन, ये पोजीशन में आपका ऑर्डर आ जाएगा आपका एग्जीक्यूट होने के बाद। प्लस उसके बाद अगर कोई ओपन ऑर्डर है तो ओपन ऑर्डर में यहां पर आएगा। अच्छा ये वो जगह है जहां पर आपके सारे ट्रांजैक्शन की हिस्ट्री यहां पर लिस्ट में शो होगी, ठीक है। इतनी बात समझ में आती है। तो अभी हम वापस से आते हैं। अच्छा ये तो हमने आ, बिट बिटकॉइन पर ट्रेडिंग की बात करी, आप अपनी मर्जी से कोई भी कॉइन ले सकते हो। कॉपी ट्रेडिंग की बात जो हमने शुरुआत में करी थी, फ्यूचर कॉपी ट्रेडिंग, हमने जैसा बात करा कि ऑप्शन ट्रेडिंग वाले अगर हो तो इधर आप फ्यूचर ट्रेडिंग पर, फ्यूचर कॉपी ट्रेडिंग पर क्लिक करो।
सर कॉपी ट्रेडिंग क्या होती है समझाता हूं। जब एक नया आदमी होता है, उसको ट्रेडिंग नहीं आती है, तो कुछ लोग ऐसे होते हैं जो एक्सपर्ट बैठे हैं, जो एक एकदम एक्सपर्ट लेवल के ट्रेडर बैठे हैं और उनका रिकॉर्ड भी अच्छा खासा, अच्छा खासा मार्जिन, अच्छा खासा प्रॉफिट निकाल निकालने का रिकॉर्ड है उनका। तो हम क्या करते हैं, उनकी ट्रेडिंग जो स्ट्रेटजी है, जिस तरीके से उन्होंने ट्रेड लिया हुआ है, सेम हम हमारे को एक बटन मिलता है कॉपी। कॉपी करने के साथ ही उनका जो भी ट्रेडिंग स्ट्रेटजी होगा, जिस भी तरीके से उन्होंने ट्रेड लिया होगा, उतना घुसने की हमारी जरूरत नहीं है। मेरे प्लेटफॉर्म पर, मेरी प्रोफाइल पर सेम ट्रेड एग्जीक्यूट हो जाएगा, सेम टू सेम जो उन्होंने किया है, जो उनका पैटर्न है, सेम टू सेम। बजाय बिना मुझे ये जाने कि उनका पैटर्न क्या है, बिना मुझे ट्रेडिंग की ज्यादा नॉलेज लिए कि क्या करना है, टेक्निकल एनालिसिस क्या होती है, कुछ नहीं आता ना। हमने देख लिया भैया ये आदमी एक्सपर्ट है, इसका स्ट्रेटजी मेरे पे भी एग्जीक्यूट कर दो, एग्जीक्यूट हो जाता है। और अब प्रॉफिट लॉस जो भी हो उस ट्रेडिंग के अकॉर्डिंग, उस स्ट्रेटजी के अकॉर्डिंग आपका बनता है। अब इसमें देख लो कहां गया, जैसे यहां पे सर हम्म, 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 ये देखो कुछ लिस्ट है, ये एक यूजर है, ये एक यूजर है, ये एक ट्रेडर है, ये एक ट्रेडर है। तो इन ट्रेडर का रिकॉर्ड भी यहां पर है। इसने 128% निकाल के दिया है 30 दिन में आरओआई, इसने 48% दिया है, इसने 44% दिया है। इनमें से जो भी आपको समझ में आता है, टोटल पीएनएल भी लिखा हुआ है इनका, AUM asset under management, followers जो इनको फॉलो कर रहे हैं, जो इनका इनका कॉपी करते हैं, उनको कितना कमा के दिया है इन्होंने, सबका सब कुछ लिखा हुआ है। इसमें जो आपको समझ में आता है आप उस पर कॉपी पर क्लिक करके इनकी स्ट्रेटजी अपने में एग्जीक्यूट करा सकते हो। जैसे यहां पर देखो फुल, फुल इनका नहीं होगा, इनका समझ लो इनका कोटा फुल हो गया, इनका आप कॉपी नहीं कर सकते। देखो यहां पर कॉपी की अवेलेबिलिटी है तो आप इन पे कॉपी पर क्लिक करते हो, कॉपी पर क्लिक करो, वेरीफाई फॉर केवाईसी वेरीफाई कर देना। उसके बाद ये एग्रीमेंट वगैरह कराएगा और फिर एग्रीमेंट वगैरह होने के बाद आप अपना यूएसडीटी अगर ऐड कर रखा है आपने, मिनिमम 50 यूएसडीटी ऐड करने को कहता है, मिनिमम 50 यूएसडीटी मतलब 80 से इंटू इंटू कर दो तो साढ़े चार सौ रुपये के आसपास, सिर्फ साढ़े चार सौ रुपये से आपकी पहली ट्रेडिंग यहां पर स्टार्ट हो सकती है। अब हम सीधा आते हैं अपनी ट्रेडिंग स्ट्रेटजी पर सर। तो ट्रेडिंग स्ट्रेटजी के लिए सबसे पहले मैं नोट खोल करके बता देता हूं हम स्ट्रेटजी क्या एग्जीक्यूट करने वाले हैं। तो स्ट्रेटजी हमारी रहेगी सर, सबसे पहले हम 15 मिनट के टाइम फ्रेम पर देखेंगे। 15 मिनट का टाइम फ्रेम क्यों? क्योंकि आ, बहुत तेजी से भागता है ये मार्केट, बहुत ज्यादा वॉलेटाइल है, तो 15 मिनट एक ठीक ठाक है मेरे हिसाब से। ये कोई फिक्स रूल नहीं है, इसको ऐसा मत मांगना। बहुत सारे लोग 5 मिनट, बहुत सारे लोग 1 मिनट, बहुत सारे लोग 1 घंटे, अपने अपने स्ट्रेटजी के हिसाब से करते हैं। बट मैं जिस स्ट्रेटजी की बात कर रहा हूं उसके लिए 15 मिनट ठीक है। सपोर्ट एंड रेसिस्टेंस थोड़ा हम देखेंगे सर, अभी बताऊंगा कैसे कैसे देखेंगे। हमारा मेन रूल ये है sir, strong candle plus last push, strong candle plus last push, इन दोनों को हमारे को देखना है। क्या मतलब है इनका अभी समझाता हूं। सीधा यही Bitget खोल करके, Bitget पर हम वापस से मार्केट में आते हैं। अच्छा, मार्केट यहां पर क्लिक कर लो, आप सीधा ट्रेड में भी जाकर के कर सकते हो। बीटीसी यूएसडीटी मैंने खोल लिया, ये हमारा पूरा, हम इसको फुल स्क्रीन कर देते हैं। कहाँ गया, ये रहा फुल स्क्रीन, ठीक है। ये मोबाइल ऐप पर भी अवेलेबल है, लैपटॉप पर भी, आप जहां भी देख सकते देखना चाहो। अच्छा, कई सारे इंडिकेटर्स लगे हुए हैं, हमारे को जरूरत नहीं है, सारे इंडिकेटर मैं एक एक करके हटा देता हूं। ये लो, इसको हटा दिया। अब चार्ट हो गया हमारा साफ। मैंने क्या बोला सर, सबसे पहले 15 मिनट का टाइम फ्रेम हमारे को देखना है। 15 मिनट का टाइम फ्रेम, ये 3 मिनट सेलेक्टेड है, हम कर लेते हैं 15 मिनट, ठीक है। अब 15 मिनट के हिसाब से मेरे को चार्ट दिखने लग गया। मैं थोड़ा सा जूम कर लेता हूं। देखो मार्केट अभी भी चल रहा है, ये रात में हम आपके लिए सेशन कर रहे हैं और अभी भी मार्केट चालू है। थोड़ा इसको बड़ा कर लेते हैं, ज़्यादा बड़ा हो गया, थोड़ा छोटा और कर लेते हैं। हाँ, इतना काफ़ी है। इतना दिख रहा है ना? मुझे कमेंट बॉक्स में लिख के बताइए, दिख रहा है, विजिबल है, दिख रहा है कि नहीं भैया, बता दो हमरा, ठीक बा। थोड़ा और नीचे देखो, सबसे पहले मेरे को सपोर्ट और रेसिस्टेंस देखने की कोशिश करना है, अगर मेरे को समझ में आ जाता है तो। बहुत ज़्यादा टाइम फ्रेम देखने की जरूरत नहीं है, 15 मिनट है, 15 मिनट का टाइम फ्रेम हमने करा है तो 15 मिनट पे ही जरा हम सपोर्ट और रेसिस्टेंस निकालने की कोशिश करते हैं। ट्रेंड लाइन आपके पास यहाँ पे मिल जाता है, पूरा ट्रेडिंग व्यू है ये। तो ट्रेंड लाइन पर आप जाओ, एरो करो और आप हॉरिजॉन्टल लाइन ले लो, हॉरिजॉन्टल लाइन ले लो। एक देखो, एक मेरे को दिख रहा है कि ये एक ऐसा पॉइंट है जिससे 3 बार लौटा है ऊपर से। सपोर्ट रेसिस्टेंस समझते हो ना, रेसिस्टेंस ऊपर वाला पॉइंट जहां से बार बार ऊपर प्राइस टच होकर के नीचे गिरता है, और सपोर्ट मतलब बार बार नीचे वाला वो पॉइंट जहां पर प्राइस नीचे से टच होकर के वापस आता है। इतना तो हमने कई सेशन में बात किया है, ठीक है। नहीं आप सर्च कर सकते हो support resistance, option chain analysis, technical analysis, सब में लास्ट में SagarSinha लगा देना, हमारे वाले सेशंस आपके सामने आ जाएंगे, ठीक है। यहां पर थोड़ा लगाना भी मुश्किल होता है, लैपटॉप में इजी होता है लेकिन इसमें थोड़ा सा मुश्किल होता है। आया आया, अच्छा यहाँ पे आ गया, थोड़ा इसमें डिफिकल्ट होता है। खैर मैं इससे ही ड्रॉ करके आपको दिखा देता हूँ। ये वाइट ले लेता हूँ मैं सर, इसको मैं रेसिस्टेंस मान लेता हूँ, इसको मैं सपोर्ट मान लेता हूँ, ठीक है। अब यहां पे देखो क्या, एक बार जाकर के लौटा रेसिस्टेंस से, दूसरी बार यहां से जाके लौटा, तीसरी बार यहां से जाकर के लौटा। तो अगर मैंने 3 बार ही देख लिया है तो ये मेरे को रेसिस्टेंस टाइप लग रहा है। सपोर्ट का भी ऐसा ही देखो सर, एक बार यहां पे तोड़ करके हालांकि ऊपर गया है तो ये ब्रेकआउट हो गया, लेकिन यहां से लौटा, यहां से लौटा, तो 2 बार मेरे को यहां से कंफर्मेशन मिला, तो ये मेरे को सपोर्ट टाइप दिख रहा है। तीसरी बार में लेकिन क्या हुआ है, यहां पर वापस जब मार्केट आया है सर, इसको तोड़ करके ऊपर गया है, ब्रेकआउट जैसा ये लगा लेकिन वापस से लौट गया ये, फिर ये मार्केट साइडवेज टाइप चल रहा है, ऐसा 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 ऐसा, ठीक है।
तो सपोर्ट और रेसिस्टेंस मेरे को यहां पे नहीं समझ में आ रहा है, लेकिन यहां पे तो मेरे को साफ-साफ समझ में आ रहा है support and resistance. Support और रेसिस्टेंस समझ लिया तो हमारे को क्या अब देखना है। हालांकि सपोर्ट रेसिस्टेंस नहीं भी समझा है तो भी ये स्ट्रेटेजी काम करेगी, लेकिन सपोर्ट रेसिस्टेंस समझ लिया तो ज्यादा अच्छा समझ में आएगा। क्यों? क्योंकि आपको <clears throat> ये पॉइंट, ब्रेकआउट वाला पॉइंट और ब्रेकडाउन वाला पॉइंट अगर आपको समझ में आता है वो बहुत ज्यादा फायदा करता है। जैसे मैं समझाता हूं, आपको पहले पता है कि ये रेसिस्टेंस है, पहले पता चल चुका है, पिछले का पहले का पैटर्न देख करके समझ में आ गया सपोर्ट है। तो जब यहां पर प्राइस टच होता है ऊपर से नीचे गिर करके, तो दो चीज होगी, या तो ब्रेकडाउन होगा या फिर यहां से वापस लौटेगा, बाउंस बैक करेगा, ये दो ही चीज होगी। तो आपको अगर थोड़ा सा यहां पर दिखता है कि बाहर निकला है प्राइस, तो आपको एक कंफर्मेशन मिल जाता है कि ब्रेकडाउन हुआ भैया, भैया अब नीचे गिरने वाला है तड़तड़ा करके प्राइस, तो यहां पर एक प्रॉफिट हम, अ, शॉर्ट करके कमा सकते हैं। अच्छा, यहां पे जब थोड़ा सा वापस उठता हुआ मेरे को दिखता है ऊपर की तरफ, तो ये समझ में आ जाएगा अच्छा ये रेसिस्टेंस से बाउंस बैक कर रहा है, तो मैं यहां से भी पैसा कमा सकता हूं। तो सपोर्ट और रेसिस्टेंस अगर आइडेंटिफाई कर लिया तो ये बड़ा फायदा होता है, लेकिन नहीं भी किया है तो कोई बात नहीं, भी समझाता हूं। इसको हम इरेज करते हैं। नाउ अब मुद्दे पर हम आते हैं। सपोर्ट रेसिस्टेंस के बाद अगर हमारे को समझ में आता है तो ठीक है, नहीं समझ में आता सपोर्ट रेसिस्टेंस तो भी ठीक है। हम यहां पर देखेंगे सर कैंडल स्ट्रेंथ और लास्ट पुश। कैंडल स्ट्रेंथ मतलब ऐसा कैंडल यहां पर निकालो जो स्ट्रॉन्ग कैंडल है। स्ट्रॉन्ग कैंडल कौन सा होता है? जिसकी विक छोटी है। जैसे ये एक स्ट्रॉन्ग कैंडल आप इसको कह सकते हो, विक इसका छोटा सा है। विक समझते हो ना, शेडो, मतलब प्राइस वहां पर जाके रुका नहीं, वापस आ गया। जैसे अगर ग्रीन कैंडल की बात करूं तो ग्रीन कैंडल का शुरुआत देखो नीचे से ऊपर से, नीचे की तरफ से होता है, नीचे से ऊपर जाता है। तो यहां से ये शुरू हुआ, थोड़ा और बड़ा कर ले क्या, चलो थोड़ा और बड़ा कर लेते हैं, ऐसे स्ट्रेंथ नहीं समझ में आएगी, चलो इतना रख लेते हैं। ओ भैया हाँ, ये देखो यहां से ये शुरू हुआ और ये ऊपर की तरफ गया, लेकिन बीच में नीचे भी आया था, लेकिन नीचे जाकर के ये वापस लौट गया। तो मेरे को एक चीज समझ में आती है कि इसका विक छोटा सा है लेकिन बॉडी इतनी बड़ी है, तो एक स्ट्रॉन्ग कैंडल है। यहां पर बायर का स्ट्रॉन्ग मूवमेंट मुझे दिख रहा है, यहां पर बायर्स की वॉल्यूम ज्यादा है, यहां पर बायर ने ज्यादा एक्शन लिया है, तभी ये इतना स्ट्रॉन्ग कैंडल ऊपर की तरफ बना है। सेम चीज जब कोई लाल कैंडल इतना लंबा बन रहा, बन रहा है तो सेलर का एक्शन ज्यादा है, यहां पर सेलर ज्यादा है, यहां पर सेलिंग ज्यादा हुई है, इसलिए स्ट्रॉन्ग लाल कैंडल बना है। विक देखो छोटा सा इसका भी है। अब मुझे बड़ा मिल जाए तो अच्छा है, लेकिन अगर छोटा भी मिले तो स्ट्रॉन्ग कैंडल देखना है, चाहे लाल हो ग्रीन हो, स्ट्रॉन्ग जिसका विक छोटा हो। अब जैसे एक ये कैंडल मैं देखूं, इसका विक बहुत बड़ा है, ये अपने किसी काम का नहीं है। क्यों मैं कह रहा हूं सर ऐसा?
एक स्ट्रांग कैंडल मेरे को ये मिलता है या ये भी मिलता है, ठीक है, एक ये भी मिलता है, इसका विक है ऊपर नीचे लेकिन छोटा सा है। अब मुझे लास्ट पुश देखना है। लास्ट पुश मतलब लास्ट पुश बायर का स्ट्रांग था या सेलर का स्ट्रांग था। कैसे सर? यहां से जब ये शुरू हुआ मार्केट से ऊपर बढ़ना, ऊपर गया, ऊपर गया, ऊपर गया, ऊपर गया, देखो छोटा सा विक अगर बना है तो मतलब सेलर ने एक पुश मारा है। यहां पे भी सेलर ने एक पुश मारा था, लेकिन ये कैंडल कौन सा है, ग्रीन वाला है ना, तो नीचे शुरू होकर के ऊपर गया। लास्ट का पुश जो मारा है सेलर ने वो बहुत छोटा पुश मारा है सेलर ने, बहुत छोटा। अगर ज्यादा बड़ा पुश मारा होता तो ये कैंडल और नीचे जाकर के क्लोज होता, तो ये कैंडल छोटा बनता, इसका विक बड़ा हो जाता फिर, ठीक है। तो इसका विक छोटा सा है तो इसका मतलब मुझे समझ में आता है कि सेलर का लास्ट पुश छोटा था, मतलब सेलर उतना स्ट्रांग नहीं था। तो मतलब इस कैंडल का मतलब समझ में आ रहा है कि यहां पर बायर स्ट्रांग है। तो अगला मूव मैं समझूंगा किसका पुश ज्यादा स्ट्रांग था यहां पे, बायर का। सेलर का होता तो और ये नीचे आ जाता, सेलर का छोटा पुश था, तो पुश मुझे किसका स्ट्रांग मिला, बायर का, लास्ट पुश। तो लास्ट पुश जब मुझे बायर का स्ट्रांग मिला है तो अगला कैंडल भी बायर के तरफ बनने की पॉसिबिलिटी ज्यादा है। क्या अगला कैंडल बायर का तरफ बना है? यस। अगला अगला भी बना है? यस। ठीक है, और कोई और कैंडल लेते हैं। हा, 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 हा। एक ये कैंडल ले लो, यहां पर आपको एक्सेप्शन देखने को मिल सकता है। सर यहां पर देखो ऊपर से शुरू हुआ नीचे तक गया, ये लाल कैंडल है ना, यहां से शुरू हुआ होगा, ये नीचे तक गया, नीचे तक गया, नीचे तक गया, नीचे तक गया, यहां तक गया था, लेकिन यहां पर बायर ने पुश मार करके ऊपर किया। तो यहां पर देख करके मेरे को क्या लग रहा है, अरे बाप रे बाप, इतना लंबा कैंडल, बायर का पुश तो छोटा सा था, तो इसका मतलब अब नीचे की तरफ मार्केट जाना चाहिए। लेकिन यहां पर ऐसा मेरे को नहीं होते हुए दिख रहा है, क्योंकि यहां पर बराबर ग्रीन भी बन रहा है, लेकिन यह मार्केट साइडवेज होते हुए थोड़ा ऊपर की तरफ बढ़ता हुआ है दिख रहा है। तो हम देख रहे हैं कि यहां पर अपना रूल काम नहीं कर रहा है। मुझे दोनों चीजें दिखाना इसलिए जरूरी है कि सर अंधा बन के आप पैसा मत लगा देना। कोई भी स्ट्रेटजी, दुनिया की कोई भी स्ट्रेटजी, बड़े से बड़े आदमी की स्ट्रेटजी हर जगह काम नहीं करती। लेकिन ये जिस स्ट्रेटजी की मैं बात कर रहा हूं ये 60% 70% टाइम काम करती हुई आपको दिखेगी। सर स्ट्रांग कैंडल देखना है मेरे को, प्लस लास्ट पुश देखना है मेरे को। अब जैसे एक स्ट्रांग कैंडल किधर निकालें, इधर चले, अब इधर तो सारे छोटे छोटे कैंडल मुझे दिख रहे हैं, इधर तो और छोटे छोटे कैंडल हैं। चलो इसी में थोड़ा हम इसको निकालने की कोशिश करते हैं। यही आप देख लो, यहां थोड़े बड़े कैंडल आपको दिखेंगे। सर ये देखो बड़ा कैंडल ग्रीन बना है, ठीक। उसके पहले ये वाला कैंडल देखना सर, ये भी थोड़ा सा स्ट्रांग कैंडल है। तो ये कैंडल जब आप देख रहे हो ये ग्रीन स्ट्रांग कैंडल है। ग्रीन का मतलब नीचे से ऊपर गया, लेकिन ये इतना बड़ा विक है तो मतलब सेलर ने लास्ट पुश मारा है। अच्छा, सेलर का जो पुश आया है, क्या ऐसा पुश मेरे को लग रहा है कि 30% के आसपास नीचे धकेला है? तो 30% नीचे धकेला है तो कोई बहुत बड़ा ज्यादा नहीं धकेला, तीस नहीं बीस परसेंट के आसपास लग रहा है। सेलर ने बीस परसेंट नीचे धकेला है, तो मतलब कोई ज्यादा बड़ा पुश मुझे नहीं लग रहा है। स्ट्रेंथ तो ज्यादा बायर में ही है। अगला क्या हुआ है सर? अगला बना है लॉन्ग बायर का, यस। अच्छा, अगर अगला लॉन्ग बायर का बना है, मार्केट का मूवमेंट बदलता भी तो है। पंद्रह मिनट का सर ये कैंडल है, ध्यान से समझना, ये एक मिनट का नहीं है, पंद्रह मिनट का कैंडल है। अगर आप पंद्रह मिनट तक इस कैंडल में टिके रख गए सर, पंद्रह मिनट में कितना पैसा बना लोगे आप? भर भर के पैसा आ जाएगा, बहुत मोटा पैसा आ जाएगा। और अगर लिवरेज ले रखा है, मार्जिन ले रखा है, तो फिर तो और खतरनाक पैसा बना लोगे पंद्रह मिनट में, अगर सिर्फ एक कैंडल की बात है तो। तो मैं एक ही कैंडल की बात कर रहा हूं। अच्छा, ये मैं बोलना भूल गया था सर, जिस कैंडल में हम अपना ट्रेड एग्जीक्यूट करेंगे, हम अपना ट्रेड खत्म भी उसी कैंडल में कर देंगे। अगर मैं इस कैंडल में घुस रहा हूं तो इस कैंडल के खत्म ही मैं खत्म होते ही मैं बाहर हो जाऊंगा, मैं अपना पोजीशन, पोजीशन कट कर लूंगा। इतना लंबा एग्जीक्यूट नहीं करना। सर हम स्कैल्पिंग कर रहे हैं, नए आदमी के पर्सपेक्टिव से बात कर रहे हैं, स्कैल्पिंग बहुत बढ़िया, पोजिशनल बनने की कोशिश मत करो अगर नए हो। पोजिशनल बनने के लिए सर तजुर्बा थोड़ा अच्छे समय तक स्कैल्पिंग कर लो, और पंद्रह मिनट की स्कैल्पिंग बहुत होती है, बहुत होती है शुरुआत के लिए, ठीक है। ये मैंने कर लिया और मैंने पोजीशन काट करके एग्जिट हो गया, मैं प्रॉफिट में निकल गया। अगला खेल बदल जाता है, अगला देखो लाल बनने लग जाता है। अच्छा, जब लाल बनता है तो ऊपर से नीचे की तरफ जा रहा है और नीचे से धकेला गया है नीचे। सर नीचे से देखो दस परसेंट के आसपास धकेला गया है। किसने धकेला है ऊपर? बायर ने धकेला है, तभी तो इतना वीक बना है। तो बायर स्ट्रांग या सेलर स्ट्रांग? यहां पर, यहां पर सेलर स्ट्रांग है। अगला क्या हुआ है सर? अगला रेड, ग्रीन बना है, लेकिन ग्रीन ऐसा बना है कंफ्यूजिंग, लगभग दोनों का विक बराबर है, हालांकि नीचे का बराबर ज्यादा है। अच्छा समझो, स्ट्रेटेजी समझना होता क्या है यहां पर एक एक कैंडल का। जब यहां पर ग्रीन बना है तो मतलब नीचे से जब ये बनना शुरू हुआ होगा और नीचे धकेला गया है इसको, जितनी इसकी बॉडी है उतनी ही नीचे की विक है, मतलब ये टोटल कंफ्यूजिंग है। मतलब बायर जितना ऊपर लेके गया उतना ही सेलर भी नीचे लेके गया था, तो मतलब ये टोटल कंफ्यूजिंग पोजीशन है, टोटल कंफ्यूजिंग। मतलब बायर की जितनी ताकत यहां पर थी, सेलर की भी ताकत उतनी ही थी, तो यहां पर कुछ नहीं डिसीजन लेना भैया, ठीक। तो ये लॉन्ग कैंडल नहीं है, यहां पर हम डिसीजन नहीं लेंगे। अगला देखो, फिर अगला वही हुआ है, विक इतना ही बड़ा है जितना बॉडी है, तो यहां पर बायर सेलर फिर बराबर थे, फिर हम डिसीजन नहीं लेंगे, ठीक है सर। तो पोजीशन यहां पर पूरी कंफ्यूजिंग है, तो अगला देखो फिर स्ट्रॉन्ग कैंडल है नहीं, तो हम यहां पर डिसीजन नहीं लेंगे। वैसे भी यहां पर आपको देख के समझ में आ जाएगा कि ये साइडवेज चल रहा है। अच्छा, यहां पर एक और चीज अगर आपको मिल पाए, स्ट्रॉन्ग कैंडल देखना है हमारे को, लास्ट पुश देखना है, प्लस ट्रेंड भी अगर आप देख पाओ, ट्रेंड भी अगर पहले से समझ में आ जाए तो बहुत अच्छा है। जैसे यहां से यहां तक अगर आप देखो तो ये साइडवेज का ट्रेंड चल रहा है, साइडवेज ट्रेंड में अपने को वैसे ही डिसीजन लेना पड़ता। यहां से यहां तक अगर आप देखो तो यहां, यहां से यहां तक थोड़ा उथल पुथल साइडवेज है, लेकिन ऊपर नीचे ऊपर नीचे हो रहा है, तो यहां पर कुछ कैंडल हमारे को समझ में आ जाती है। ये जो स्ट्रेटजी है, ये स्ट्रेटजी ट्रेंड अगर आपको समझ में आ जाए, अप ट्रेंड या डाउन ट्रेंड वैसा दिख जाए, तो ये स्ट्रेटजी बिल्कुल सॉलिड काम करती हुई आपको दिखेगी, ठीक है। मैं एक बार समराइज कर देता हूं हमने क्या क्या बात करा इस स्ट्रेटजी में। सबसे पहले मैंने बोला सबसे पहले मैंने बोला सर 15 मिनट का टाइम फ्रेम होना चाहिए, ठीक है। प्लस हमें देखना है सर स्ट्रॉन्ग कैंडल, स्ट्रॉन्ग जिसकी बॉडी बड़ी हो। प्लस हमें देखना है सर लास्ट पुश किसका स्ट्रांग है, लास्ट पुश सेलर का ज्यादा स्ट्रांग है, सेलर ने ज्यादा धक्का मारा है या बायर ने ज्यादा धक्का ताकत लगाया है, किस किसका स्ट्रांग है, अगला पोजीशन उसी के टाइप का हम प्रेडिक्ट कर सकते हैं, ठीक है। प्लस हमें अगर ये चीजें ट्रेंड में होती हुई दिख रही है तो ज्यादा इसकी प्रोबेबिलिटी है सही होने की, साइडवेज मार्केट में सही होने की प्रोबेबिलिटी नहीं है। जैसे यहां पर आप ये फॉर्मूला अप्लाई करोगे तो आपको सही होता हुआ नहीं दिखेगा ये, ठीक है। तो ये एक स्ट्रेटजी एग्जीक्यूट करके आप देख सकते हो। श्योरिटी गारंटी कभी भी किसी स्ट्रेटजी की नहीं होती है। दुनिया का बड़ा सा बड़ा ट्रेडर ये नहीं कह सकता कि मेरी स्ट्रेटजी हर जगह काम करेगी। 60% 70% अगर कोई स्ट्रेटजी काम कर जाए तो वो अच्छी स्ट्रेटजी है, बाकी 30% 40% तो लॉस वो फिर भी करेगा, काम वो नहीं करेगा, ठीक है। तो ये स्ट्रेटजी आप बहुत बिगिनर्स के लिए बहुत बेसिक लेवल की स्ट्रेटजी थी, आपके साथ काम करती है तो कमेंट बॉक्स में हमें भी लिख के बताइएगा। बाकी Crypto Trading का ये सेशन आपको कैसा लगा, कुछ सवाल हैं Crypto Trading से रिलेटेड, इसका हालांकि लिंक हमने डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, Bitget का लिंक हमने डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, आप उस लिंक से साइन अप कर सकते हैं, यहाँ पर ट्रेड कर सकते हैं। बाकी इस सेशन से रिलेटेड कोई भी सवाल आपके मन में आया हो तो मुझे कमेंट बॉक्स में लिख के जरूर बताइए। आगे हमें और Crypto Trading के सेशन करने हैं तो वो भी बताइए, कुछ सवाल हो, कुछ कंफ्यूजन हो, कुछ डाउट हो, सब लिख के बता दा भैया, हम ओकरे पर डिसाइड करब कि अगला सेशन हमरा के क्रिप्टो के करे के बा कि नहीं, ठीक।